Srimad Bhagavatam स्कंध 1, सृष्टि, अध्याय 16। परीक्षित ने कलियुग का सत्कार किस तरह किया? सूत गोस्वामी ने कहा, हे ज्ञानी ब्राह्मणों, महाराज परीक्षित ने श्रेष्ठ द्विज ब्राह्मणों के निर्देशन में एक महान भगवत भक्त के रूप में संसार पर राज्य करना शुरू किया। उन्होंने उन महान गुणों से शासन किया जिनकी भविष्यवाणी उनके जन्म के समय कुशल ज्योतिषियों ने की थी। राजा परीक्षित ने राजा उत्तर की पुत्री इरावती से विवाह किया और उससे उन्हें महाराज जन्मेजय सहित 4 पुत्र हुए। महाराज परीक्षित ने कृपाचार्य को अपना आध्यात्मिक गुरु मानकर चुनने के बाद गंगा नदी के किनारे 3 अश्वमेध यज्ञ किए। इन्हें आगंतुकों और निमंत्रित अतिथियों को भरपूर मात्रा में दान दक्षिणा देकर पूरा किया गया। इन यज्ञों में आम लोग भी देवताओं को साक्षात देख पाए। एक बार जब महाराज परीक्षित विश्व दिग्विजय करने निकले तो उन्होंने देखा कि कलयुग का स्वामी, जो शूद्र से भी निम्न था, राजा का भेष धारण करके गाय तथा बैल की जोड़ी के पांवों पर प्रहार कर रहा था। राजा ने उसे पर्याप्त दंड देने के लिए तुरंत पकड़ लिया। शौनक ऋषि ने प्रश्न किया, जब उस नीच तथा शूद्रों में भी अति नीच राजा होने का वेश धारण किए हुए मनुष्य ने एक गाय पर लात मारी, तो महाराज परीक्षित ने उसे मात्र दंड क्यों दिया? यदि ये सभी घटनाएं भगवान krishna की कथा से संबंधित हैं, तो कृपा करके उनका वर्णन करें। भगवान के भक्त भगवत चरणों से प्राप्त रसपान में लीन रहते हैं। उन कथा प्रसंगों से क्या लाभ जो व्यर्थ में मनुष्य के जीवन को नष्ट करते हैं? हे सूत गोस्वामी, मनुष्यों में कुछ ऐसे होते हैं जो मृत्यु से मुक्ति और अनंत जीवन पाने के इच्छुक होते हैं। वे मृत्यु के नियंत्रक यमराज को बुलाकर वध की प्रक्रिया से बच जाते हैं। जब तक सभी की मृत्यु के नियंत्रक यमराज यहाँ मौजूद हैं, तब तक कोई भी मृत्यु का शिकार नहीं होगा। महान ऋषियों ने मृत्यु के नियंत्रक यमराज को आमंत्रित किया है, जो भगवान के प्रतिनिधि हैं। उनके अधीन आने वाले सभी जीवों को भगवान की दिव्य लीलाओं के इस वर्णन के रूप में मृत्यु रहित अमृत का श्रवण करने का लाभ उठाना चाहिए। अल्प बुद्धि और कम उम्र के आलसी लोग रात को सोने और दिन को व्यर्थ की गतिविधियों में बिताते हैं। सूत गोस्वामी ने कहा, जब महाराज परीक्षित कुरु साम्राज्य की राजधानी में विराजमान थे, तभी उन्होंने अपने राज्य की सीमा के भीतर कलयुग के लक्षण प्रवेश करते हुए देखा। जब उन्हें इसकी जानकारी मिली तो उन्हें ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आया, लेकिन इससे उन्हें कलयुग के विरुद्ध लड़ने का अवसर जरूर मिल गया। अतः उन्होंने अपना धनुष बाण उठाया और युद्ध की तैयारी की। महाराज परीक्षित काले घोड़ों से खींचे जाने वाले अपने रथ पर बैठे हुए थे। उनकी ध्वजा पर शेर का चिन्ह अंकित था। इस प्रकार सज धज कर और सारथियों, घुड़सवारों, हाथियों और पैदल सैनिकों से घिरे हुए वे चारों दिशाओं पर विजय प्राप्त करने के लिए राजधानी से निकल पड़े।
तत्पश्चात महाराज परीक्षित ने पृथ्वी लोक के सभी भागों, भद्राश्व, केतुमाल, भारत, कुरुजांगल का उत्तरी भाग, किमपुरुष आदि को जीत लिया और उनके शासकों से कर वसूल किए। राजा जहां भी जाते वहां उन्हें अपने महान पूर्वजों के गुणगान सुनने को मिलते थे, जो भगवान के भक्त थे। साथ ही भगवान श्री krishna की महिमा और उनके कार्यों के बारे में भी सुनते थे। उन्हें ये भी बताया जाता था कि कैसे भगवान श्री krishna ने उन्हें अश्वत्थामा के ब्रह्मास्त्र के प्रचंड ताप से बचाया था। लोग वृष्णि वंश और पांडवों के बीच के प्रेम के बारे में भी चर्चा करते थे, क्योंकि श्री krishna के प्रति पांडवों की अगाध श्रद्धा थी। ऐसे यशोगान सुनकर राजा बहुत खुश होते और बड़ी संतुष्टि के साथ अपनी आंखें खोलते थे। वे उदारतापूर्वक सभी को मूल्यवान मालाएं और वस्त्र भेंट करते थे। महाराज परीक्षित ने सुना कि भगवान krishna, विष्णु, जिनकी आज्ञा का पालन सारा जगत करता है, उन्होंने अपनी अहेतुकी कृपा से पांडु के विनीत पुत्रों की उनकी इच्छानुसार सभी प्रकार से सेवा की, जिसमें सारथी बनने से लेकर दूत बनने, मित्र बनने, रात्रि में रक्षक बनकर सेवा करने तक के कार्य सम्मिलित हैं। उन्होंने बड़ी ही नम्रता से पांडवों की आज्ञा का पालन किया और उनकी सेवा की। जब महाराज परीक्षित ने ये सब सुना तो वे भगवान के चरण कमलों की भक्ति से अभिभूत हो उठे। अब आप मुझसे वो घटना सुन सकते हैं जो उस समय घटी थी जब महाराज परीक्षित अपने पूर्वजों के अच्छे कामों के बारे में सुनते हुए और उन विचारों में डूबे हुए अपने दिन बिता रहे थे। साक्षात धर्म बैल के रूप में विचरण कर रहा था। उसे गाय के रूप में साक्षात पृथ्वी मिली, जो ऐसी माता के समान शोकग्रस्त दिखाई पड़ी जो अपना पुत्र खो चुकी हो। उसकी आंखों में आंसू थे और उसके शरीर का सौंदर्य उड़ गया था। धर्म ने पृथ्वी से इस प्रकार प्रश्न किया। धर्म रूपी सांड ने पूछा, देवी, आप स्वयं स्वस्थ और प्रसन्न तो हैं? आप शोक की छाया से घिरी क्यों हैं? आपके चेहरे से ऐसा लगता है कि आप मुरझा गई हैं। क्या आपको कोई भीतरी रोग हो गया है या आप किसी दूर रहने वाले अपने संबंधी के बारे में सोच रही हैं? मेरे तीन पांव नहीं रहे और अब मैं केवल एक पांव पर खड़ा हूं। क्या ये इसलिए दुखी हैं कि अब मैं अपनी क्षमताओं को खो बैठा हूं? या इसलिए कि अब क्रूर मांसाहारी जीव तुम्हारा शोषण करेंगे? या इसलिए कि अब देवताओं को यज्ञों में अपना भाग नहीं मिलेगा क्योंकि कोई यज्ञ नहीं हो रहे? या फिर इसलिए कि दुर्भिक्ष और सूखे के कारण सभी जीवों को कष्ट हो रहा है? क्या आप उन दुखियारी महिलाओं और बच्चों के लिए दुखी हैं जिन्हें बेईमान लोगों के कारण तड़पने के लिए छोड़ दिया गया है? या क्या आप दुखी हैं क्योंकि ज्ञान की देवी अधर्मी ब्राह्मणों के हाथों में है? या क्या आप देखकर दुखी हैं कि ब्राह्मणों ने उन राज परिवारों का आश्रय लिया है जो ब्राह्मण संस्कृति का सम्मान नहीं करते?
अब तो तथाकथित प्रशासक भी इस कलयुग के असर से भ्रमित और मुग्ध हो गए हैं, जिसकी वजह से उन्होंने राज्य के मामलों को भी अव्यवस्थित और अस्त व्यस्त कर दिया है। क्या तुम इसके लिए शोक में हो? आजकल आम जनता खान पान, सोने, उठने, बैठने और संभोग करने के नियमों और विधियों का पालन नहीं कर रही है और वे कहीं भी और जैसे चाहें वैसे ही ये सारे काम करने को तत्पर रहते हैं। क्या तुम इस स्थिति के कारण दुखी हो? हे मां पृथ्वी, पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान हरि ने तुम्हारे भारी बोझ को हल्का करने के लिए ही श्री krishna के रूप में स्वयं अवतार लिया था। उनकी यहाँ की सारी लीलाएं दिव्य हैं और वे मोक्ष के मार्ग को मजबूत करने वाली हैं। अब तुम उनकी उपस्थिति से रहित हो गई हो। शायद अब तुम उन लीलाओं को याद कर रही हो और उनकी अनुपस्थिति में दुखी हो रही हो। माँ, आप सभी धन संपत्ति की देवी हैं। कृपया मुझे अपने उन कष्टों का मूल कारण बताएं जिससे आप इतनी दुर्बल अवस्था को प्राप्त हुई हैं। मुझे लगता है कि सबसे बलवानों को भी जीत लेने वाला प्रबल काल ने देवताओं द्वारा भी पूजनीय आपके सभी सौभाग्य को छीन लिया है। गाय के रूप में इस पृथ्वी देवी ने बैल के रूप में धर्म के साक्षात स्वरूप पुरुष को इस प्रकार उत्तर दिया, हे धर्म, जो कुछ भी आपने मुझसे पूछा है वो आपको ज्ञात हो जाएगा। मैं आपके उन सभी प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास करूंगी। एक समय आप भी अपने चार पांवों से स्वयं का पालन करते थे और आपने भगवान की कृपा से संपूर्ण विश्व में सुख को वृद्धि प्रदान की थी। उनमें निम्नलिखित गुण तथा अन्य अनेक दिव्य गुण पाए जाते हैं जो शाश्वत रूप से विद्यमान रहते हैं और उनसे कभी विलग नहीं होते। ये हैं: 1. सच्चाई, 2. स्वच्छता, 3. दूसरे के दुखों को सह न पाना, 4. क्रोध को नियंत्रित करने की शक्ति, 5. आत्मतुष्टि, 6. निष्कपटता, 7. मन की स्थिरता, 8. इंद्रियों का संयम, 9. उत्तरदायित्व, 10. समता, 11. सहनशीलता, 12. समदर्शिता, 13. आज्ञाकारिता, 14. ज्ञान, 15. इंद्रिय भोग से अनासक्ति, 16. नायकत्व, 17. बहादुरी, 18. प्रभाव, 19. असंभव को संभव बनाना, 20. कर्तव्य पालन, 21. पूर्ण स्वतंत्रता, 22. कार्य कुशलता, 23. सौंदर्यमयता, 24. धैर्य, 25. दयालुता, 26. उदारता, 27. विनय, 28. शील, 29. संकल्प, 30. ज्ञान की पूर्णता, 31. उपयुक्त दक्षता, 32. समस्त भोग विषयों का स्वामित्व, 33. प्रसन्नता, 34. स्थिरता, 35. आज्ञाकारिता, 36. यश, 37. पूजा, 38. निरभिमानता, 39. अस्तित्व भगवान के रूप में, 40. शाश्वतता। समस्त सत्व तथा सौंदर्य के आगार पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री krishna ने इस धरा पर अपनी दिव्य लीलाएं बंद कर दी हैं। उनकी अनुपस्थिति में कली ने सर्वत्र अपना प्रभाव फैला लिया है। अतएव मैं संसार की यह दशा देखकर अत्यंत दुखी हूँ।
मैं अपने, आपके और सभी देवताओं, ऋषियों, पितृलोक के निवासियों, प्रभु के भक्तों और वर्णाश्रम धर्म का पालन करने वाले सभी मनुष्यों के बारे में सोच रही हूँ। सौभाग्य की देवी लक्ष्मी जी, जिनकी कृपा के लिए ब्रह्मा जैसे देवता तरसते थे और उनके लिए बार बार भगवान की शरण में आते थे, वे कमल वन के अपने निवास स्थान को छोड़कर भी भगवान के चरण कमलों की सेवा में संलग्न थीं। मुझे विशिष्ट शक्तियां प्राप्त हुई थीं, जिससे मैं ध्वज, वज्र, अंकुश और कमल के चिन्हों से अलंकृत होकर तीनों लोकों की संपत्ति को परास्त कर सकती थी। ये चिन्ह भगवान के चरण कमलों के प्रतीक हैं। लेकिन अंत में जब मैंने महसूस किया कि मैं कितनी भाग्यशाली हूँ, तब भगवान ने मुझे त्याग दिया। हे धर्मात्मा, मैं नास्तिक राजाओं द्वारा लगाए गए अनावश्यक सैन्य दल के बोझ तले सिसक रही थी और तब मुझे भगवान के कृपा से मुक्ति मिली। इसी तरह आप भी एक संकटपूर्ण स्थिति में थे, अपनी स्थिति की दृढ़ता में कमजोर हो गए थे और इसलिए उन्होंने आपको मुक्त करने के लिए यदुवंश में अपनी आंतरिक शक्ति द्वारा अवतार लिया। तब भला कौन है जो उस विभु परम पुरुषोत्तम भगवान से दूर रहकर भी उनके विरह का दाह सह सके? वे तो सत्यभामा जैसी प्रेमिकाओं के गर्व और काम क्रोध का अपने प्रेम भरे मीठे झुकाव, मधुर दृष्टि और आश्वासन भरे मीठे वचनों से जीत लेने वाले थे। ज्यों ज्यों वे मेरी धरा पर चलते, मैं उनके चरण कमलों में धंसती जाती और फिर घास से इस तरह ढक जाती मानो प्रसन्नता के कारण रोए खड़े हों। जब पृथ्वी और धर्मपुरुष बातचीत कर रहे थे, तभी राजा परीक्षित पूर्व दिशा की ओर बहने वाली सरस्वती नदी के तट पर पहुंच गए।